राजनीति में यूँ ही कोई मुलाकात नहीं होती, कोई न कोई उस मुलाकात का मतलब होता है। एक खबर भोपाल से आ रही है जहां पे वहां के पूर्व मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ज्योतिरादित्य सिंधिया से मिले हैं। वो जब से ये मुलाकात हुई है तब से कयासबाजी का दौर शुरू हो गया है कि आखिरकार ये मुलाकात क्यों हुई थी। मैं आपको बताऊंगा, मैं विद्याशंकर तिवारी, इंडिया न्यूज़ के डिजिटल चैनल इन खबर के लिए कि मध्य प्रदेश में क्या चल रहा है। मध्य प्रदेश में ये चल रहा है कि वहाँ पे जो कमलनाथ की अगुवाई में सरकार बनी है उसके पीछे माना ये गया कि कमलनाथ को पुश करने में अहमद पटेल के अलावा दिग्विजय सिंह भी थे, जिन्होंने कि कमलनाथ से हाथ मिला लिया और इस तरह मुख्यमंत्री की रेस में कमलनाथ आगे निकल गए। Jyotiraditya सिंधिया हाथ मलते रह गए। अब उसके बाद ज्योतिरादित्य सिंधिया को ये लग रहा है कि मध्य प्रदेश की राजनीति में दिग्विजय सिंह का एक बार फिर से दखल बढ़ रहा है और वो कहीं ना कहीं पिछड़ रहे हैं। उधर जो है बीएसपी के जो दो विधायक और समाजवादी पार्टी का एक विधायक कमलनाथ सरकार को समर्थन दे रहे हैं, वहाँ पे भी बगावत के सुर हैं। और दमोह और जो वहाँ पे बसपा की विधायक है दमोह की पथरिया से रामबाई, उन्होंने कहा है कि यदि उनको मंत्री नहीं बनाया गया तो मध्य प्रदेश सरकार का हाल भी कर्नाटक सरकार की तरह ही होगा। और बसपा के जो दूसरे विधायक हैं वो संजीव सिंह संजू हैं और सपा के विधायक जो हैं वो छतरपुर से पुष्पेंद्र नाथ पाठक हैं, जिनको गुड्डन भैया भी बोलते हैं। और इसके अलावा चार निर्दलीय विधायक कमलनाथ सरकार को समर्थन दे रहे हैं। मध्य प्रदेश में जो विपक्ष के नेता हैं गोपाल भार्गव और यहाँ पे जो बीजेपी के महासचिव हैं कैलाश विजयवर्गीय, वो बोल चुके हैं कि जब बॉस की छींक आई, यानी कि जब उन केंद्रीय नेतृत्व ने कहा तभी कमलनाथ सरकार गिर जाएगी। इस बीच खबर ये भी है कि जो चार निर्दलीय विधायक हैं और ये तीन विधायक हैं, इनकी आपस में मीटिंगें भी होती रहती हैं। इनको इस बात के लेकर नाराज़गी है कि इनको मंत्री नहीं बनाया गया। और कमलनाथ भी इस तरफ इशारा कर चुके हैं कि बीजेपी कहीं ना कहीं ऑपरेशन ऑपरेशन लोटस जो है मध्य प्रदेश में भी चला रही है। तो ये तो रहा सरकार की कहानी कि वहाँ भी अंदर खाने कुछ चल रहा है। लेकिन शिवराज सिंह चौहान से जो ज्योतिरादित्य सिंधिया की मुलाकात हुई है, इसमें दोनों का कहीं ना कहीं अपना मतलब है। ज्योतिरादित्य सिंधिया का ये मतलब है कि वो मध्य प्रदेश की कांग्रेस की राजनीति में थोड़ा अलग थलग पड़ रहे हैं और गुना जो उनका क्षेत्र है वहाँ से तीन सीटें कांग्रेस हार गई थी, तो उस वजह से भी थोड़ा सा वो कमज़ोर हुए हैं। तो उन्हें ये लग रहा है कि यदि गुना से बीजेपी का कोई मजबूत उम्मीदवार उतर गया लोकसभा चुनाव में तो फिर उनके लिए थोड़ी मुश्किल बढ़ जाएगी। जबकि शिवराज सिंह चौहान अपने केंद्रीय नेतृत्व से इस बात से नाराज़ हैं क्योंकि उन्हें जो है वहाँ की राजनीति में किनारे करके गोपाल भार्गव को विपक्ष का नेता बनाया गया और उन्हें राष्ट्रीय उपाध्यक्ष बना दिया गया।
राष्ट्रीय उपाध्यक्ष बनने के बाद ही पार्टी में उनकी कोई खास पूछ नहीं हो रही है, जबकि वो ये बात बोल चुके हैं कि वो मध्य प्रदेश की मिट्टी में पैदा हुए हैं और यहीं मरना चाहते हैं, यहाँ की राजनीति छोड़ करके वो नहीं जाएंगे। लेकिन केंद्रीय नेतृत्व ने उनकी बातों पर ध्यान नहीं दिया। तो कहीं ना कहीं वो भी अपनी पार्टी से नाराज़ हैं और कहीं ना कहीं ज्योतिरादित्य सिंधिया भी नाराज़ है। इस वजह से जो है वहाँ इस मुलाकात के जो मुलाकात का जो है मतलब निकाला जा रहा है। हालांकि ज्योतिरादित्य सिंधिया कह रहे हैं कि रात गई बात गई, बात खत्म हो गई, चुनाव में दोनों पक्ष ने क्या क्या कहा। और शिवराज सिंह चौहान इस मुलाकात के बाद जब पूछा गया तो बोले कि इसे ये तो कर्टसी मुलाकात थी और कोई भी मेहमान घर पे आएगा तो उसको स्वागत करना ही पड़ेगा। और ज्योतिरादित्य सिंधिया गए थे भोपाल में, दो डेथ हो गई थी उनके जानने वाले के परिवार में, उनसे मिलने के लिए गए थे। उसके बाद शिवराज सिंह चौहान के वो घर पहुंचे थे। लेकिन ये मुलाकात यूं ही नहीं है, बेमतलब नहीं है, इसके पीछे कोई सियासी समीकरण है। तो जो भी इसमें अपडेट होगा हम आपको अपडेट करेंगे। और आप हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट बॉक्स में जा कर के सुझाव जरूर लिखें। Thank you.